Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत सा knitting pattern लेकर आई हूँ। इस डिज़ाइन का नाम है मैट डिज़ाइन, यानी कि चटाई वाला डिज़ाइन। ये बिल्कुल चटाई की तरह बनता है। ये रॉन्ग साइड से देखिए इस तरीके का दिखाई देता है। आप इस डिज़ाइन को बेबी स्वेटर में बना सकते हैं, अगर आप चाहें तो जेंट्स स्वेटर पे बना सकते हैं और लेडीज़ कार्डिगन के लिए बना सकते हैं। सबसे अच्छा ये डिज़ाइन स्कार्फ या कैप के लिए रहता है क्योंकि काफ़ी गफ डिज़ाइन है। ये देखिए मैंने इसे डार्क कलर में भी बनाया है ताकि आपको समझ में आए कि ये डार्क कलर और लाइट कलर में कैसा दिखाई देता है। तो रॉन्ग साइड से एक इस तरीके से दिखाई देता है। बहुत ही ईजी डिज़ाइन है। अगर आप बिगनर हैं तो भी आप इस डिज़ाइन को बहुत ही ईजिली बना लेंगे। स्पेशली ये बिगनर्स के लिए ही होते हैं ऐसे डिज़ाइन जो बहुत जल्दी बन जाते हैं। तो चलिए फंदे देखते हैं इस डिज़ाइन के। यहाँ पे आपको बॉर्डर बना लेना है। बॉर्डर पर आप जो भी फंदे ले रही हैं उसके ऊपर जब आप डिज़ाइन बनाएंगी तो टू के मल्टीपल में यहाँ पर फंदे लेंगी। इसमें एक्स्ट्रा कोई फंदा लेना नहीं होता है। मैंने इसे नाइन नंबर की नीडल पे बनाया है और नॉर्मल वूल लिया है। आप इसे टेन नंबर की नीडल पे भी बना सकते हैं। तो फर्स्ट रो राइट साइड से हम शुरू करेंगे बॉर्डर बनाने के बाद। आपको दो फंदों पर डिज़ाइन बनाना है। तो राइट साइड की नीडल को आपको दोनों फंदों के इस तरह बीच में से लेना है और एक सीधा फंदा बना लेना है। देखिए अब हमें देखिए जो हमने दो फंदे एक साथ बिने थे, अब हमें इसका पहला फंदा छोड़ना है। देखिए सिर्फ आगे वाला फंदा छोड़ देना है और जो पीछे वाला फंदा वो नीडल पे रखना है। फिर से राइट साइड की नीडल से हम दो फंदे लेंगे। देखिए ये वाले दो फंदे, फिर दो फंदों को एक साथ बिनेंगे और फिर से हम आगे वाला फंदा छोड़ दें, यानी कि पहला फंदा छोड़ देंगे। दूसरे फंदे को हम नीडल पे ही रखेंगे इस तरीके से। फिर से राइट साइड की नीडल पे आपको दोनों फंदों के बीच में से नीडल लेते हुए एक सीधा फंदा बनाना है इस तरीके से। फंदों को आपको थोड़ा ढीला ही रखना है और आप पहला फंदा छोड़ देंगे। फिर से दो फंदों पर हम इसको एक साथ बनाएंगे, यानी कि दो फंदों को एक साथ एक बार सीधा बिनेंगे। पहले फंदे को छोड़ देंगे और दूसरा फंदा नीडल पे ही रखेंगे। फिर दो फंदे देखिए, एक ये वाला फंदा, एक ये वाला फंदा, जो आपने बिना था वो भी फंदा आपको पीछे वाले फंदे के साथ मिला के लेना है। दोनों फंदों को एक साथ एक बार बिनना है, सीधा ही बिनेंगे। फिर आगे वाला फंदा छोड़ देंगे और पीछे वाले फंदे के साथ मिला के फिर से हम दो फंदों को एक साथ बिनेंगे। तो ये आपकी फर्स्ट रो है और फर्स्ट रो आपको पूरा इसी तरीके से कंप्लीट करना है। देखिए दो फंदे एक साथ लेंगे, एक बार सीधा बिनेंगे इस तरीके से। देखिए दो फंदे लिए, एक साथ सीधा बिना, एक बार ही बिनना है। फिर पहले वाले फंदे को छोड़ देना है और दूसरे फंदे को सलाई पे ले लेना है दूसरे उसके पीछे वाले फंदे के साथ। फिर दो फंदों एक साथ बिनेंगे, पहला फंदा छोड़ देंगे और फिर दूसरे फंदे के साथ मिला के उसे हम फिर से एक बार सीधा बिनेंगे। देखिए सिंपली अगर देखें तो हम दो फंदों को एक साथ बिन रहे हैं सीधा, पहला फंदा हमें छोड़ देना है और जो दूसरा फंदा है उसके साथ उसके पीछे वाला फंदा मिला के आपको फिर से एक बार सीधा बिन देना है। ये देखिए अब जो लास्ट का फंदा रहेगा ना आपका, इसे आपको सीधा बिन के रो को कंप्लीट कर लेना है। तो राइट साइड की फर्स्ट रो हमारी कंप्लीट हो गई। देखिए अब ये रॉन्ग साइड पे आएगी, रॉन्ग साइड की सेकंड रो है ये हमारी। सेकंड रो पे भी हमें दो दो फंदों को एक साथ ही बिनना है। देखिए ये दो फंदे हमने शुरुआत के लिए दोनों फंदों को एक साथ लिया इस नीडल पर, ये देखिए इस तरीके से, और एक बार उल्टा बिनना है। देखिए एक बार उल्टा बिना। अब हमने पहले फंदों को छोड़ देना है। देखिए पहला फंदा हम छोड़ेंगे, दूसरा फंदा नीडल पे रखेंगे, दूसरे फंदे के साथ पीछे वाला फंदा मिला के, ये देखिए ये फंदा और ये फंदा मिलाएंगे और दोनों को एक साथ फिर से उल्टा बिनेंगे। उल्टा और सीधा ही बिना जाता है। अब देखिए पहले फंदे को छोड़ देंगे, फिर दूसरा फंदा पीछे वाले फंदे के साथ मिला के बिनेंगे। देखिए दो फंदे एक साथ लेंगे और दोनों फंदों को एक साथ उल्टा बिनेंगे। ये देखिए ये वाला फंदा और ये फंदा, इसे एक साथ नीडल पे लेंगे और उल्टा बिनेंगे। एक बार उल्टा बिना, पहले वाले फंदे को हमें छोड़ देना है, देखिए इस तरीके से, और जो हमारा पीछे वाला फंदा है उसे हमें उसके पीछे वाले फंदे के साथ मिला के फिर से एक बार उल्टा बिन देना है। तो ये दो सिलाइयों का डिज़ाइन है और ये जो आपकी दूसरी सिलाई पे ये डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगा। पूरी सेकंड रो आपको इसी तरीके से बिन लेनी है। दो फंदों को एक साथ लेना है, एक बार उल्टा बिनना है, पहले फंदे को छोड़ देना है, फिर उसी फंदे को आपको पीछे वाले फंदे के साथ मिला के फिर से एक बार उल्टा बिनना है। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए लेना है, एक बार उल्टा बिनना है, आगे वाले फंदे को छोड़ देना है, पीछे वाले फंदे को उसके पीछे वाले फंदे के साथ मिला के उल्टा बिन देना है। बेसिकली अगर हम देखें, क्योंकि हम दो दो फंदे एक साथ बिन रहे हैं, तो हमारे यहाँ पर अगर हम दो दो फंदे एक साथ बिनेंगे तो हमारे फंदे घट जाएंगे, तो इसीलिए हम एक फंदा छोड़ रहे हैं, फिर एक फंदा दूसरे फंदे के साथ मिला के जब बिनेंगे तो हमारे दो बार फंदे बिने जाएंगे और हमारे निडल पे सेम फंदे रहेंगे। दोनों फंदे एक साथ लिए, एक, एक बार उल्टा बिना, पहला फंदा छोड़ दिया, फिर दूसरे वाले फंदे के साथ उसे मिला के फिर एक बार बिना, फिर पहला फंदा छोड़ दिया और फिर लास्ट का फंदा उल्टा बिनते हुए रो को कंप्लीट कर लिया। ये देखिए हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो गया और ये जिग जैग में चलता है। देखिए इस तरीके से बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है। अगर आप कोई बेबी कैप या जेंट्स कैप बना रहे हैं तो बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है ये। यहाँ पर देखिए इस तरीके से बनेगा, जब आप कंटिन्यू बनाएंगे तो आपका डिज़ाइन इस तरीके से बनेगा। I hope आपको ये डिज़ाइन अच्छे से समझ में आया होगा और खूबसूरत लगा होगा। ये जो डिज़ाइन है आपको काफ़ी ढीला बनाना है क्योंकि ये डिज़ाइन काफ़ी टाइट बनता है। यहाँ पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।